अभासंतर भास कह समरसर सर्वात्मना बोध कह अरे ये तो मेरे द्वारानू अधित ग्रंथ है इसे कौन गारा है सोच्च शर्म दतातू सर्व जन्ता विवाही सुद्दाष्ट कह अस्मसू प्रते कह तस्सनियते अधिपतब इसका अल्थ क्या है अर्थार हमें से प्रतेक अपनी नियती का स्वयम स्वामी है मनुष्य अपना भाग स्वयम ही बना अत्व बिगार सकता है गुरु माता ने श्लोक के अर्थ की भी कितने सुंदर व्याख्या की है ओ इसका अल्थ अत्यन तिकेल है हाँ गुंड़ अप्पा अम्मा मेरी अम्मा आगे ये पकड अम्मा संभाल के, संभाल के, संभाल के तिनाली गाउं में सब कैसे हैं, सब कुशिल मंगल तो है अम्मा ये देखो मैं लड्डू लाया हूं तुमारे लिए अम्मा दो अरे लड्डू नहीं आशिरवाद दो आशिरवाद अम्मा शार्दा का है? चली गई? कहां चली गई? अले शाल्दा के बच्पन के सहली का स्वास तूचित नहीं है इसलिए वो तेनाली गई है अरे ये तुम दोनों सास बहुने क्या लगा रखा है एक आती है तो दूसरी चली जाती है अब तुम तेनाली गउसे आई हो तो वो चली गई क्या अम्मा? छोड़ो वैसे गुरुमाता आपका संस्कृत भाषा का उच्चारण अत्यंति स्पष्ट है धन्यवाद पंडित रामकृष्णा हमें हमारे स्वर्गे पिता श्री ने संसृत्य शिक्षा दी थी वावावाव अत्यंति ग्यानी पुरुष रहे होंगे वो उन्हें शत्चत नमन अम्मा अब हमें आग्या दीजे प्रणाम प्रणाम पंडित रामकृष्णा प्रणाम गुरुमाता अम्मा यह गुरुमाता क्यों आए थी कुछ खाने आए थी तुम्हारे लड़ू लेने आए थी लड़ू चुराने आए थी बोलो भगवान का प्रशाद देने आए थी लॉकी की सबजी लॉकी की सबजी? अम्मा भगवान को प्रशाद में लॉकी की सबजी कौन अरपन करता है? यह लॉकी की सबजी गुरुवर की अत्यांत प्रिय सबजी है ना इसलिए गुलू माता के प्लबुभी तो वही है यह मेरा गरंथ बाहर किसने निकाला? कुणडपे मैंने तुझे कितनी बार मना किया है कि मेरी किसी भी वस्तों को हाथ मत लगाया कर अम्मा के लिए इस गल में तेला मेला कुछ नहीं है जो है वो सबका है धन्यवाद अम्मा इस गल में तेला मेला तुझे नहीं है दो गरंथों का अनुबाद अभी भी शेष है महाराज द्वारा गरंथों के अनुबाद के लिए दे गई समय सीमा भी समाप्त होने वाली है मेरी सलामान और व्यर्थ के प्रियोजन छोड़कर गरंथों का अनुबाद कर हाँ बंदू, तु सत्य कहता है मुझे शीग्र तीशीग्र नुबाद का कारे समाप्त करना चाहिए महाराज की जर्व, प्रणाम महाराणी तिरु मलंभा जी प्रणाम महाराणी चिन्ना देवीजी प्रणाम महाराज, आपने हमें बुलाया सब कुशल तो है हमने आपको यहाँ पर एक विशेश प्रयोजन से बुलाया मामंत्री जी आपको तो ग्यात है कि पंडित रामकृष्ण ने हमारे लिए हमारे राज्जी के लिए क्या कुछ नहीं किया उनका जितना भी आभार व्यक्त किया जाए कम है और इस समय हमारे पास उने देने के लिए कोई यतुचित उफार नहीं है और ना ही कोई सम्मानित पद है अता हमने एक नवीन योजना बनाई है जिसके अंतरगत हम चाहते हैं कि आप एक भव्य समारों का आयोजिन करें विजनेगर राज्य के गणमान्य जनों को आमंत्रित करें हम समस्त विजनेगर के समक्ष पंडित रामकृष्ण को सम्मानित करना चाहते हैं महाराज ये तो अतियुक्तम विचार है महाराज हम अभी से सारी व्यवस्ता कर लेते हैं हमें आज्या दीजे महाराज आई आई महामंत्री जी प्रणाम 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 गुरुवर या बात है महामंत्री जी बड़े व्यस्त दिखाई पड़ने हैं हम तो महराज की आज्या का पालन कर रहे हैं ऐसी क्या आज्या देदी महाराज ने आपको महाराज की इच्छा है कि एक भव्य समारो आयो जितकर विजयनगर के भद्र जनों के समक्ष पंडित रामकृष्णा को सम्वानित किया जाये एक बार पुने कहिए पंडित रामकृष्णा को सम्वानित किया जाये बस उसी की व्यवस्ता में हम लगे हुए हैं और हाँ गुरुवर आप भी अपने परिवार सहिद इस समारों में अवश्य पधारिए गाँ हमें आक्या दीचे प्रणाम गुरुवर आप देखे न गुरुजी आप तो विजय नगर के वहान राजगुरु हैं किन्तु आज तक महराज ने आपके लिए तो महराज ने आपके लिए भवे समारों तो क्या एक छोटा सा तंबू लगा कर भी आपका समान नहीं किया गुरुजी छेर है कर दो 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 प्रणाई ने प्रणाई प्रणाई ने ने गुरुजी आपके लिए तो दोनों ग्रंतों कानुवाद पूर्ण हुआ अब मुझे शीगरे इने लेकर गुरुवर के पास पहुशना चाहिए वो मुझसे प्रसन्न भी है बढ़ते ही स्विक्रिती प्रदान कर देंगे हाँ कदा भी नहीं महराज की इच्छा है कि एक भव्य समारो आयोजिकर पंडित रामकृष्ण को सम्मानित किया जाए कदा भी नहीं हमारे रहते पंडित रामकृष्ण का सम्मान कदा भी नहीं हो सकता गुरुजी अब महराज से विद्रो करेंगे यह भी तो सोची सम्मान समारो का अदेश वह महराज ने दिया है हाँ प्रणाम गुरुवर प्रणाम धनीवनी मैंने कहा प्रणाम क्या है यहां कि वायो गुरुवर मैंने महराज द्वारा दिये गए गरंथों का अनुवाद पूर्ण कर लिया है आप प्रिपय एक बार जांज लें बस सम्मानित होने के लिए बड़े उताव ले हो रहे हो पंडित रामाकृष्णा अभी आपको सबक सिखाते है अवश अनुवाद कारे की जांज करना आते अंति अवशक है हाँ महराज ने हमें आपका मारत दर्शक बनाया है पंडित रामाकृष्णा और हमारी जांज के बिना आप इन अनुवादित गरंथों को महराज की समक्ष प्रस्तूत नहीं कर सकते यह सदायव समर्ण रखिया अगा पंडित रामकृष्णा इसी कारण तो आपके पास इंग्रंथों को लेकर आया हूं गुरुवर उचित बैठी और हमें ग्रंथ पढ़कर सुनाई बैठी बैठी अब गुरुवर गनेश वंदन से ग्रंथ पढ़ना आरंप करूं या सीधा अनुवादित पढ़ू इसे पंडित हो पंडित रामकृष्णा इतना बेजात नहीं आपको कोई भी शुबकार्य गनेश वंदना से ही प्रारंप होता है हाँ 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 ख्रमा करें ख्रमा करें गुरुवर्ष्ण शुक्लामबर धरम विष्णुम शैसी लए पंडित रामकृष्णा चिल्ला क्यो रहे हैं आप चिल्ला क्यो रहे हैं उठीए थोड़ा दूर जाएए वाह जाकर पढ़िए शुक्लामबर धरम विष्णुम शैसी लए क्या क्या रहे हैं पंडित रामकृष्णा कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है पंडित रामकृष्णा वो गृंत आप हमें दे दीजे हम पढ़ेंगे तो अब सौय को वश्ष्ण नहीं देगा जो आग्या गुरुमता यह लिजे शुक्लामबर धरम विष्णुम शैसी वर्णम चतुर्भुजन प्रसन्वदनम ध्यायेता सर्व विखनु पुशांताई वा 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 गुरुमाता आपका कंथ कितना मधूर है और उचारण कितना शुद्ध बरुन माला जाए जाके जल लेके आए हमें अत्याथिक प्यास लगी जुआ क्या स्थी जाए पंडित रामकृष्णा ए पकडिये करणथ और पढ़िए जी गुरुट शुक्लांबर द्रण एक्षिन पढ़नी तरह मखिशन ऐखो ऐखो आज का दिवस बड़ा उश्न भरा है धनिवने जाओ जाकर पंखा लेकर आओ अभी लेकर आते हैं गुरुवर यदि अब आपकी आज्या हो तो मैं हाँ पढ़ी पढ़ी किरिपया पढ़ी शुक्लामबर धरम विश्वुप एक शन पढ़नी तरामकिष्णा एक शन हमें ऐसा परतीत होता है कोई त्वार खट खटा रहा है जाओ देखो कोई भी नहीं है कोई नहीं है अच्छा हमें भरांती हो गई थी किरिपया पंडित रामकिष्णा पाठ आरमकिष्णा शुक्लामबर धरम पंडित रामकिष्णा क्या कर रहें आप फिर चिला रहें आप हमने चिलाने के लिए नहीं काई पाठ पढने के लिए काई लाइए हमें दीजिए हमसरम पढ़ लेंगे आपका अनुवात बहुत इन्निम्र स्तरका है हम इसे अनुमती नहीं दे सकते हैं तो गुरुवर आपने तो ग्रंथ पढ़ा ही नहीं महान है स्वामी महान है आप मात्र कुछ प्रष्टों को इस पर्ष करके ही आपने संपूर्ण ग्रंथ को पढ़ लिया आपके अनुग जै हो आपकी जै हो स्वामी जै हो आपकी बस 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 जल्च जल्च जल्का क्या करें आप ही आप हीने हम सिलाने को कहा था हमने कब कहा है गुर्वल अब आप ये ग्रास पंडित रामा किशना से किसी गंभीर विशेबर चर्चा कर रहे हैं अवश्या कीजे स्वामी, हम आपसे कब बना कर रहे हैं परन्तो हमें आग्या देदीजे कि हम इस जल्का क्या करें जल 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 हमारे सरपर नाल दीजे जल अबने द्रामा ना पड़िया जो हाख्या स्वामी एन… केंद अ केंद तो कि खुर्ण लुखर्ण जाइ के काुशी हुज्बर ठन्नी होगय हम ठन्नी होगय हम,ließen सवामी आप कस पर्ष पाकठ, पभेत्र हुए जदस्या आप र्षेह सभड लुग जाइए एा इसवामी अब जाएए अब जाएए वरूमाला, आप से क्रिप्रापिटर जाएए, जाएए जाएए स्वामी महाराज ने हमें आपका मारिदर्शक बनाया और आपके अनुवाद में अत्यतिक दूटियां हैं यदि महाराज ने इसे पड़ा, तो आपके साथ साथ हमें भी दन देंगे जो हम कदापी स्विकार नहीं कर सकते गुरुवर गुरुवर यह लेके जाएए ग्रंट और कुने अनुवाद करके लाइए यह लेके लेजुप प्रेंग कर यह लेके लाग अब देखना पंडेत्र रामक्रिष्णा आगी आगी क्या होता है नहीं नहीं अम्मा जी हमारा कहने का तात्परिया ये था हाँ अरे नहीं नहीं वह प्रणाम पंडित रामक्रिष्णा बदाई हो पंडित रामक्रिष्णा कल प्राता काल महराज ने आपके सम्मान में एक भव्य आयोजन किया है महराज को विजयनगर की प्रजा को यहां तक के हमें भी आपके किये गए सरानिय कारियों पर गर्व हैं और आशा करते ही कि आप अपने परिवार सहित कल राज दर्बार में उपस्तित होंगे जो आज्या मंत्री फर अब हमें आज्या दीजे पंडेत रामक्रिशन प्रणाव प्रणाव अम्मा अम्मा गुरुवर ने मेरे द्वारा अनुवादित गंतों को अस्विकार कर दिया है और कल ग्रंतों के अनुवाद की महाराज द्वारा निर्धारित समय सीमा समाप्त हो रही है तो क्योंकि गुरुवर को महाराज ने मेरा मार्क दर्षट बनाया है उनकी स्विक्रिति के बिना मैं ये ग्रंत महाराज के समक्ष प्रस्तुती नहीं कर पाऊंगा और मुझे ग्यात है मैं चाहे कितना भी अच्छा नुवाद कर लूँ न गुरुवर मुझे कभी स्विक्रिति प्रदार नहीं करेंगे क्या ठीक है एक और गुरुवर मेरे ग्रंतों को अनुमती नहीं देना चाहते तो दूसरी और महाराज मेरे सम्मान में समारों रख रहे हैं कर अनुवादन पूल करने का अंतिम दिवस है यदि महाराज ने अनुवादित ग्रंत मांग लिया तो झाल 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 झाल